नमस्कार, मैं advocate_naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल Vidhan ka Gyan पर। दोस्तों, हम काफ़ी टाइप के एग्रीमेंट वगैरह करते हैं और उनको Notary Public से अटेस्टेड करवाते हैं। किसी एग्रीमेंट या लिखत को Notary Public से अटेस्टेड करवाने के पीछे हमारा उद्देश्य ये होता है कि अगर भविष्य में उस एग्रीमेंट के बारे में कोई विवाद हो तो उसे notary attested होने के आधार पर ऑथेंटिक यानी कि प्रमाणिक दस्तावेज माना जा सके। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कोई डॉक्यूमेंट notary से सही प्रकार से अटेस्टेड कब माना जाता है? जी हाँ, ये जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर कोई डॉक्यूमेंट सही प्रकार से notary attested नहीं किया गया है तो उसे अटेस्टेड नहीं माना जाएगा। आज हम इसी बारे में बात करेंगे, लेकिन शुरू करने के पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या फिर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए ताकि आपको ऐसी ही इंटरेस्टिंग लीगल जानकारियों के अपडेट्स मिलते रहें। बेसिक बात करें तो सरकारें अपने काम का बोझ कम करने के लिए Notary Public अपॉइंट करती हैं। Notary Public उस व्यक्ति को बनाया जाता है जिसे कानून का पर्याप्त नॉलेज हो। Notary Public स्टेट गवर्नमेंट भी अपॉइंट करती है और सेंट्रल गवर्नमेंट भी अपॉइंट करती है। सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा अपॉइंटेड notary पूरे देश में कहीं भी अपना काम कर सकता है, लेकिन अगर स्टेट गवर्नमेंट का अपॉइंट किया हुआ notary है तो वो केवल उसी स्टेट में अपना काम कर सकेगा। जनरली Notary Public का काम होता है एग्रीमेंट को अटेस्ट करना, विल या पावर ऑफ अटर्नी को अटेस्ट करना, स्टाम्प पेपर पर बने हुए एफिडेविट्स को अटेस्ट करना, या फिर कोई व्यक्ति अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट Notary Public को दिखाकर उसकी फोटोकॉपीज को notary से वेरीफाई भी करवा सकता है। दोस्तों, हम कोई भी डॉक्यूमेंट, इंस्ट्रूमेंट या एफिडेविट notary से अटेस्टेड करवाते हैं क्योंकि उसकी ऑथेंटिसिटी बढ़ जाती है, और एफिडेविट तो Notary Public, मजिस्ट्रेट या ओथ कमिश्नर से अटेस्टेड करवाए बिना मान्य भी नहीं होते। लेकिन हम जब भी notary करवाते हैं तो या तो जल्दीबाजी में या रुपए बचाने के लिए अपने डॉक्यूमेंट पर केवल notary की मोहर लगवाकर साइन करवा लेते हैं, पर यह तरीका बिल्कुल गलत है। इसलिए अगर हम बात करें Notary Public से प्रॉपर तरीके से डॉक्यूमेंट अटेस्टेड करवाने की, तो इससे रिलेटेड प्रोविज़न notary रूल्स के रूल 11 में दिए गए हैं। रूल 11 के अनुसार जो भी कार्य या ट्रांजैक्शन notary के द्वारा किए जाते हैं उन सभी की एंट्री नोटेरियल रजिस्टर में करनी जरूरी होती है। जी हाँ, हर notary का एक रजिस्टर होता है जिसमें वो अपने किए गए हर कार्य यानी नोटिंग और प्रोटेस्ट की एंट्री करता है। वो रजिस्टर एक तरह से सरकारी रिकॉर्ड होता है जो पूरा भरने के बाद एसडीएम के पास जमा करवाना जरूरी होता है। जब भी किसी notary attested डॉक्यूमेंट के बारे में कोई विवाद होता है तो कोर्ट उस डॉक्यूमेंट के बारे में notary के रिकॉर्ड को मंगवा सकता है और Notary Public के बयान भी लिए जा सकते हैं। लेकिन अगर notary के रजिस्टर में उस डॉक्यूमेंट की एंट्री ही नहीं की हुई है तो वो डॉक्यूमेंट कोर्ट में सही तरीके से प्रमाणित नहीं हो पाता।
इसलिए आप जब भी नोटरी से कोई डॉक्यूमेंट अटेस्टेड करवाएं तो ध्यान रखें कि डॉक्यूमेंट की एंट्री नोटरी के रजिस्टर में ज़रूर करवाएं और पार्टीज के साथ ही विटनेस के साइन भी नोटरी के रजिस्टर में करवाएं। फिर रजिस्टर में जिस डेट में जिस सीरियल नंबर पर उस डॉक्यूमेंट की एंट्री की गई है वो डेट और सीरियल नंबर अपने डॉक्यूमेंट पर भी लिखवा लें। एक बात और कि अगर डॉक्यूमेंट इंग्लिश में लिखा हुआ है तो उसकी एंट्री भी इंग्लिश में की जाएगी, लेकिन अगर डॉक्यूमेंट इंग्लिश के अलावा किसी और लैंग्वेज में है तो नोटरी के रजिस्टर में उस डॉक्यूमेंट की एंट्री डॉक्यूमेंट वाली लैंग्वेज में या फिर इंग्लिश में, दोनों में की जा सकती है। अगर आप कोई एफिडेविट Notary Public से अटेस्टेड करवा रहे हैं तो ध्यान रहे, Notary Public केवल स्टाम्प पर बनाए गए एफिडेविट को ही अटेस्टेड कर सकता है। अगर आपका एफिडेविट स्टाम्प पेपर पर नहीं है तो उसे ओथ कमिश्नर से अटेस्ट करवा सकते हैं, लेकिन नोटरी से नहीं। दोस्तों, निश्चित ही नोटरी से अटेस्टेड करवाए गए डॉक्यूमेंट्स को ज़्यादा प्रमाणिक माना जाता है, लेकिन अगर इन सारी बातों का ध्यान नहीं रखते हैं और ऐसे ही नोटरी के साइन करवा के मोहर लगवा ली जाती है तो उसका यूज़ करने में उतनी ही दिक्कत आ सकती है जितनी दिक्कत बिना नोटरी से अटेस्टेड किए हुए डॉक्यूमेंट्स के संबंध में आती है। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि अगली बार जब आप अपना कोई डॉक्यूमेंट नोटरी से अटेस्टेड करवाएं तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। वीडियो की जानकारी अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दें। इसके अलावा भी आपके कोई सवाल हों या फिर आप अपने किसी मैटर पर मुझसे राय लेना चाहते हों तो स्क्रीन पर ऊपर दिखाई दे रहे नंबरों पर फ़ोन या फिर WhatsApp करके कॉल बुक करवा सकते हैं। ऐसी ही इंटरेस्टिंग लीगल जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।